हेलो स्टूडेंट्स, तो again I welcome you to my YouTube channel. और बच्चों, अब जो हम लोग आज वाले वीडियो के अंदर डिस्कस कर रहे हैं वो इलेवेंथ क्लास के अंदर जीएसटी की अकाउंटिंग कैसे करनी है वो डिस्कस कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। Now what is meaning of GST, क्योंकि आप क्लास इलेवन में आए तो मैं आपको एक बेस बता देता हूँ। वैसे आप जब हायर लेवल पे जाओगे, ट्वेल्थ के बाद ग्रेजुएशन लेवल, या अगर आप सीए करते हो या फिर आप सीएस करते हो, तो आप जीएसटी बहुत डिटेल में पढ़ोगे। अभी आपको एक बहुत बेसिक आइडिया के लिए मैं जीएसटी समझा रहा हूँ, क्योंकि जर्नल एंट्री के अंदर कहीं कहीं जगह जीएसटी आएगा। अब देखो, GST is basically stand for goods and service tax. GST stand for goods and service tax. और बच्चों, it is a is a type of indirect tax. ये एक तरह कौन सा टैक्स है? इनडायरेक्ट टैक्स है। This tax was levied by government on first July 2017। पहले क्या होता था, इनडायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब क्या होता है, जैसे मैं बताता हूँ, कोई भी कमोडिटी, जैसे मैं तुमको बताता हूँ, अपन लोग, मैं अर्न करता हूँ, मैं पढ़ा के अगर फीस लेता हूँ और अर्न करता हूँ, तो जो अर्निंग पे मैं टैक्स देता हूँ ना, वो इनकम टैक्स होता है और वो एक डायरेक्ट टैक्स का नेचर होता है। मैंने कमाया और टैक्स भरा, तो that type of tax is known as direct tax, और वो एक तरह से मेरी अर्निंग पे डायरेक्ट लग रहा है। बट अगर मैं कहता हूं इनडायरेक्ट टैक्स, जैसे मान लो मैंने पेन खरीदा, अब इस पेन के ऊपर मैं टैक्स भर रहा हूं, तो इसकी एमआरपी के अंदर टैक्स इन्वॉल्व है, तो दैट इज इनडायरेक्ट टैक्स। मतलब मैं प्रोडक्ट परचेज कर रहा हूं, टैक्स भर रहा हूं, बट मेरे को पता नहीं चल रहा है। आप जैसे कहीं रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो, वहां भी तुमने देखा होगा बहुत सी बार बिल के अंदर नीचे टैक्स जुड़ के आता है। तो goods and service tax GST is a type of indirect tax. सबसे पहले तो एक चीज समझ लेना, जीएसटी बच्चों is a type of indirect tax which is levied on goods and services, ठीक है। अब क्या होता है, इस टैक्स को गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया था। पहले क्या होता था, अलग-अलग नेचर के टैक्स चलते थे, एक्साइज था, कस्टम था, सर्विस टैक्स था, उन सबके उन सबकी जगह गवर्नमेंट ने एक सिंगल टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। इन टैक्सेस का स्कोप बहुत कम करके अब एक टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया, goods and service tax, indirect tax में। अब जीएसटी की अकाउंटिंग कैसे करनी है, जीएसटी क्या होता है, तो सबसे पहले तुम एक चीज समझना बच्चों। अब जैसे मैं जीएसटी एक पहले बेसिक नोटिंग कर लेते हैं, जीएसटी क्या होता है, ठीक है ना। तो अकाउंटिंग फॉर जीएसटी हेडिंग लगाओ, तो GST is a comprehensive indirect tax levied on sale of goods and services by registered tax payer. GST एक कॉम्प्रिहेंसिव मतलब सारे टैक्स का एक मिश्रण है, indirect tax levied on sale of goods and services by registered tax payer. ये ध्यान रखना, टैक्स पेयर रजिस्टर्ड होना चाहिए।
तो GST एक कॉम्प्रिहेंसिव इनडायरेक्ट टैक्स है जो कब लगता है? On sale of goods and services by registered tax payer. अब GST किस पे नहीं लगता है? तो GST is not charge on petrol, alcohol for human consumption या import of goods and services, वहां पे अभी भी कस्टम लगता है, ठीक है ना। तो GST किस पे नहीं लगेगा? पेट्रोल, जो हम गाड़ी में पेट्रोल डीजल भराते हैं उस पर कोई GST नहीं है। अगर आप ह्यूमन कंजम्पशन के लिए अल्कोहल खरीदे उस पर कोई GST नहीं है, और गुड्स एंड सर्विसेज को इंपोर्ट करा रहे हो उस पर कोई GST नहीं है, ठीक है ना। तो ये तो बेसिक इंट्रोडक्शन हुआ GST का। अब GST की क्या-क्या कैटेगरी होती है, मैं ये बुक के अंदर देख रहा हूं, बुक में बहुत ज्यादा थ्योरी गिवन है, इतनी तुम्हारी नीड है नहीं, जो मेन मेन जरूरत है मैं तुमको वो समझा रहा हूं, ठीक है ना। अब बच्चों एक चीज समझना, what are the basic category of GST और GST होता क्या है। GST ध्यान रखना गवर्नमेंट की तरफ से तीन तरह का होता है। GST is divided into three parts. The first type of GST is known as CGST. CGST का मतलब होता है central goods and service tax. ऐसा गुड्स एंड सर्विस के ऊपर टैक्स लगा which will be goes to centre. जैसे अभी मैंने कहा मैं उदयपुर में हूं और सेंट्रल गवर्नमेंट इंडिया में गवर्नमेंट बीजेपी की है, तो वो टैक्स जो कलेक्शन मैं पे कर रहा हूं और गवर्नमेंट बीजेपी गवर्नमेंट को दिल्ली में जाएगा वो CGST होता है। अब मैंने कहा मैं अभी राजस्थान में हूं, राजस्थान में गवर्नमेंट मान लो कांग्रेस की है, तो वो tax which will be given to state it is known as SGST. इसको कहते हैं state goods and service tax, इसको कहते हैं state goods and service tax. और एक टैक्स होता है जिसको हम कहते हैं IGST। बच्चों IGST का मतलब होता है integrated goods and service tax. IGST का मतलब होता है integrated goods and service tax. अब ये ध्यान रखना, ये वाला CGST और SGST, ये CGST और SGST, it is always and always levied on. ये कब लगेगा? जब भी गुड्स का सेल या परचेज इंट्रा स्टेट होगा। जब भी गुड्स का सेल या परचेज इंट्रा स्टेट, मतलब मान लो मैं राजस्थान से राजस्थान में ही कोई सेल या परचेज करता हूं, इंट्रा स्टेट मतलब एक ही स्टेट के अंदर, तो whenever the sale and purchase of goods take place intra state, तो जो टैक्स लगेगा वो कहलाता है CGST और SGST। और ध्यान रखना, whenever the sale and purchase of goods takes place in inter state, inter state मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट के अंदर, जब भी सेल और परचेज एक स्टेट से दूसरे स्टेट में होगा तो जो टैक्स लगेगा वो कहलाता है IGST, that is integrated goods and service tax. मैंने उदयपुर से मान लो कोई सामान भेजा अहमदाबाद, ये राजस्थान में लोकेटेड है, ये गुजरात में लोकेटेड है, तो ये हो गया इंटर स्टेट, तो वहां पे लगता है IGST।
तो ध्यान रखना बच्चों, GST की तीन category, CGST central goods and service tax which is levied on and SGST हमेशा इंट्रा स्टेट पे लगेगा, एक ही स्टेट के अंदर होगा तो सीजीएसटी एसजीएसटी दोनों लगेगा। और अगर आउटसाइड द स्टेट होगा, मतलब आउटसाइड द स्टेट पे सेल या परचेज होगा तो आईजीएसटी लगेगा, ठीक है। अब कैसे लगाना है CGST accounting कैसे, तो बच्चों अब तुम एक चीज समझना, ये तो मैंने आपको बेसिक कंसेप्ट बताया कि CGST, SGST, IGST क्या होता है, ठीक है ना। अब क्या हम लोगों को बहुत ज्यादा डिटेल में जाना नहीं है, हमको मेन अकाउंटिंग समझनी है कि GST की अकाउंटिंग कैसे होती है, ठीक है ना। अब अगर मैं अकाउंटिंग फॉर GST की बात करता हूं तो हमेशा ध्यान रखना GST की अकाउंटिंग के लिए तुम लोग तीन दो चीज अच्छे से समझ लेना। GST बच्चों मेनली दो तरह का होता है, एक तो होता है इनपुट और एक होता है आउटपुट। इनपुट मतलब होता है वो GST जो हमको सरकार से लेना है, और आउटपुट मतलब वो GST जो सरकार को देना है। अभी तुमको बहुत बेसिक से समझा रहा हूं मैं, बट ये तुम आगे जाकर जब GST डिटेल में पढ़ोगे तो तुमको समझ में आएगा। तुम सिर्फ इतना समझ लो, नॉर्मली क्या होता है, जब भी गुड्स सेल होते हैं और जब भी गुड्स परचेज होते हैं, तो अगर मैं गुड्स परचेज कर रहा हूं तब भी GST लगता है और गुड्स सेल कर रहा हूं तब भी GST लगता है। बट परचेज पे जो मैंने GST पे किया वो सेल पे सेट ऑफ हो जाता है अगर मैं GST के अंदर रजिस्टर्ड हूं तो। मेरी बात फिर से समझना, वो GST जो मैंने परचेज के लिए पे किया वो सेल के अगेंस्ट सेट ऑफ हो जाएगा अगर मैं GST के रजिस्टर्ड हूं तो। तो GST की अकाउंटिंग में अगर मैं बात करता हूं इनपुट GST की और एक बात करता हूं आउटपुट GST की, तो समझना मेरी बात, इनपुट GST मेरे को सरकार से लेना है और आउटपुट GST मेरे को सरकार को देना है। टैक्स हमेशा मैं कलेक्ट करूंगा और पेमेंट सरकार को करूंगा। इनपुट GST मतलब that amount which is to be taken from the government, हमको सरकार से पैसा लेना है और क्योंकि लेना है तो ये मेरा राइट है, तो मेरा असेट है। इसको तो तुमको याद ही करना पड़ेगा। अभी मैं आपको देखो वीडियो के अंदर खुद बता रहा हूं, कुछ कुछ चीजें तुमको अभी याद करनी पड़ेगी। वो इसलिए याद करनी पड़ेगी क्योंकि कंसेप्चुअली मैं समझाने जाऊंगा तो मेरे को GST की पूरा इनडायरेक्ट टैक्स पढ़ाना पड़ जाएगा, तो वो अभी इस लेवल पे तुम्हारे लिए पॉसिबल है नहीं। तो अभी तुम धीरे धीरे अकाउंटिंग में समझो, इनपुट मतलब ऐसा GST जो मेरे को सरकार से लेना है और आउटपुट मतलब ऐसा GST which is to be paid to government, और ये मेरी लायबिलिटी है। अब क्योंकि ये GST मेरे को सरकार को देना है तो बच्चों ये मेरी लायबिलिटी है, और ये सरकार से लेना है तो ये मेरा असेट है। अगर मैंने गुड्स परचेज पे GST पे किया तो उसका सेट ऑफ मेरे को गुड्स की सेल पे मिल जाएगा। तो गुड्स सेल पे GST is known as output और परचेज पे होता है इनपुट। अब इनपुट तीनों तरह का होता है, इनपुट CGST भी हो सकता है, इनपुट SGST भी हो सकता है, इनपुट IGST भी हो सकता है।
उसी तरह आउटपुट वापस तीन तरह का हो सकता है, इनपुट हो सकता है, आउटपुट हो सकता है, सॉरी सीजीएसटी हो सकता है, एसजीएसटी हो सकता है और आईजीएसटी हो सकता है। ये तीनों तरह का अपना GST कैटेगरी हो सकता है। तो पहले इसकी नोटिंग कर लेते हैं हम लोग। तो अकाउंटिंग फॉर GST, तो GST is categorized into input GST, output GST. That GST which is levied on purchase of goods and services is known as input GST. वो GST जो लेवी होता है परचेज पे उसको कहते हैं input. And that GST which is levied on sale of goods and services is known as output GST. वो जो सेल पे होता है उसको कहते हैं output. This input CGST, SGST can be set off against output CGST, SGST. Input CGST, SGST, IGST asset since it has to be recovered from the government लेना है। आउटपुट क्या है, लाइबिलिटी है, जिसको पे करना है। बच्चों पूरा वीडियो एंड तक देखना, समझ में आ जाएगा। अभी वीडियो छोड़ के मत भाग जाना, पूरा एंड तक देखना, 100% समझ आ जाएगा, प्रॉमिस कर रहा हूं, है ना। अब कैसे अकाउंटिंग करना है, क्या करना है, मैं आपको वन बाय वन समझाता हूं तो पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। नाउ अब बच्चों समझना कि जर्नल एंट्री कैसे होगी GST पे, कि how the journal entry for GST will be done, ठीक है ना। अब जर्नल एंट्री कैसे होगी GST पे, जैसे मान लो मैं यूँ कहता हूं मैंने गुड्स परचेस किए, मैंने गुड्स क्या किया बच्चों, परचेस किया। अभी मैंने आपको बताया था परचेज ऑफ गुड्स अब दो तरह से हो सकता है, या तो वो इंटर स्टेट हो या वो इंट्रा स्टेट हो, या तो वो इंटर स्टेट हो या वो इंट्रा स्टेट हो। अगर वो इंटर स्टेट है, इंटर स्टेट मतलब एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, तो यहाँ पे हमेशा ध्यान रखना क्या लगेगा, आईजीएसटी। और अगर वो इंट्रा स्टेट है तो यहाँ पे सीजीएसटी लगेगा और एसजीएसटी लगेगा, और इसका नेचर इनपुट में जाएगा और ये भी कौन सा होगा, इनपुट होगा। तो अगर हमने गुड्स परचेज किए तो सिंपल परचेज अकाउंट डेबिट, और परचेज के लिए हमेशा ध्यान रखना अगर इंट्रा स्टेट है तो input CGST, input SGST to cash oblique bank, ठीक है। ये तो कब, जब गुड्स का परचेज इंट्रा स्टेट है। अगर यही गुड्स का परचेज इंटर स्टेट है तो एंट्री क्या हो जाएगी, इसकी बजाय हो जाएगा इनपुट आईजीएसटी। इंट्रा स्टेट पे क्या हो जाएगा, इंटर, इंटर स्टेट पे, एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे इनपुट आईजीएसटी। इसके अलावा मैं कोई भी पेमेंट करूँगा, जैसे मान लो मैंने रेंट पे किया, मैंने कोई एक्सपेंस पे किया, मैंने इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया, कोई भी एक्सपेंस पे करूँगा तो हमेशा इनपुट वाला GST लगेगा, ठीक है ना। अकाउंटिंग समझा देता हूँ, देखो एक बार।
सबसे पहले गुड्स परचेज की, अगर इंट्रा स्टेट परचेज है तो purchase account debit, input CGST, input SGST to cash bank to creditor. Inter state purchase है तो purchase input IGST to cash bank to creditor. अब परचेज रिटर्न वाला कंसेप्ट समझ लेना। मान लो परचेज रिटर्न है, अब अगर परचेज रिटर्न है तो तुमको बेसिक एंट्री पता है, अपन परचेज की एंट्री करते थे, एंट्री होती थी purchase to cash. Purchase return होगा तो क्या हो जाएगा, सिंपल, या तो कैश या क्रेडिटर टू परचेज रिटर्न, ऐसे हो जाएगा। जब भी परचेज रिटर्न होगा और GST है तो यहां पे अगर इनपुट GST डेबिट हो चुका है तो उसको फिर से रिवर्स कर देंगे। अगर परचेज रिटर्न है या कुछ भी है तो जो भी इनपुट GST CGST डेबिट हो गया उसको वापस क्रेडिट करके टू इनपुट CGST या इनपुट SGST रिवर्स कर देंगे। तो ये ध्यान रखना। परचेज रिटर्न है तो cash creditor account debit to purchase return to input CGST to input SGST. Getting my point? उसी तरह अगर मान लो कोई एक्सपेंस का पेमेंट कर रहे हैं हम लोग, तो असेट खरीदा मैंने, असेट खरीदा तो खरीदने पे हमेशा इनपुट होगा, ये ध्यान रखो। खरीदने कोई पेमेंट करेंगे हमेशा इनपुट, पैसा जब भी आएगा तब आउटपुट होगा, क्योंकि अपने को लेना है सरकार से, पैसा दे रहे हैं हम। Asset account debit input input to cash creditor. अगर इंटर स्टेट होगी तो इसकी बजाय इनपुट आईजीएसटी आ जाएगा, है ना। अभी क्वेश्चंस करेंगे तब पूरा क्लियर हो जाएगा। रेंट पे कर रहे हैं, कमीशन पे कर रहे हैं, इंश्योरेंस प्रीमियम, बैंक चार्जेस या कोई और अदर एक्सपेंस पे कर रहे हैं, तो रेंट, इंश्योरेंस प्रीमियम ये सारे expense, input CGST, input SGST, inter state होगा तो इनपुट आईजीएसटी आ जाएगा, तो cash bank to expense payable अगर आउटस्टैंडिंग होगा तो, ठीक है ना। तो ये तो होती है बेसिक अकाउंटिंग। तुम वैसे सारी एंट्रीज देख सकते हो ऑन पेज नंबर 10। पेज नंबर 10 पे तुमको बुक में टीएस ग्रेवाल में सारी एंट्री दिख जाएगी डिटेल में, मैं क्वेश्चन के अंदर डिटेल में डिस्कस कर लूंगा। अब इसी तरह मान लो अगर सेल हो रहा है, अगर सेल हो रहा है तो एंट्रीज कैसे करना है, इधर देख लो एक बार, मैं बुक में ही समझा देता हूं। अब अगर सेल कर रहे हैं तो कैश पैसा आएगा, डेटर क्रेडिट सेल है, to sale to output CGST to output SGST. Inter state sale है तो to sale to output IGST. Sales return है तो इसका रिवर्स एंट्री हो जाएगा, सेल्स रिटर्न आउटपुट ये कैंसिल हो जाएगा टू डेटर। इंट्रा स्टेट है कैश सेल तो टू कैश हो जाएगा, क्रेडिट है तो टू डेटर हो जाएगा, ठीक है ना। रेंट रिसीव हुआ तो जब भी रिसीव होगा तो सरकार को जमा कराना है, तो रेंट रिसीव हुआ तो cash oblique rent, rent receivable मतलब अक्रूड रेंट है टू रेंट, नॉर्मल रेंट इसको भूल जाओ। रेंट की एंट्री ये होती है अगर अक्रूड रेंट टू रेंट और पैसा आ गया तो कैश टू रेंट, और to output SGST output CGST, इसमें तो इंटरेस्ट रेट होगा नहीं, ठीक है ना। कमीशन इनकम आएगी तो वापस नीचे एंट्री सेम पैटर्न में गिवन है। इसको है ना मैं आपको क्वेश्चन कराता हूं तो पूरा आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो इतना तो मैं होप करता हूं एक बार बेसिक एंट्रीज क्लियर होगी कि इनपुट CGST, इनपुट IGST, तुमको ये ध्यान रखना है इनपुट जो होता है वो हमेशा it is claim from the government और आउटपुट हमेशा अपने गवर्नमेंट को पे करना है। पैसा जब भी आएगा तब आउटपुट CGST सेल हुआ, कमीशन आया, रेंट आया, तब output GST, registered tax payer हो तो। और जब भी परचेज करोगे, इंटर स्टेट परचेज होगी, कुछ भी होगा तो हमेशा इनपुट लगेगा। आई बात समझ में? ठीक है। अब हम लोग कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं तो आपको पूरा कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। और जर्नल एंट्रीज करवाने वाला हूं, ठीक है ना। GST के अकाउंटिंग और हम लोग जर्नल एंट्री से स्टार्ट करेंगे आज वाले वीडियो के अंदर, ठीक है ना। पहले बेसिक कंसेप्ट समझते जाएंगे और फिर अगर आपको डाउट हो तो मेरे को व्हाट्सअप डाल देना, ठीक है ना। आपको लगता है बच्चों कि हमको नहीं समझ में आया तो व्हाट्सएप पे डाल देना, कुछ कंफ्यूजन हो सकता है। मैं आ रहा हूं पेज नंबर 13 पे, इलस्ट्रेशन नंबर 1, कुछ इलस्ट्रेशन करेंगे फिर अनसॉल्व क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। Journalise the following transaction in the books of Ramesh for April 2020। Question क्या बोल रहा है, जर्नलाइज करना है सारे transaction books of Ramesh April 2020 में, ये ट्रांजेक्शन है सारे। अब फर्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, purchase goods in cash for rupee 5000 plus CGST SGST at 9%। अब गुड्स परचेज किए बच्चों, ध्यान से समझना, अगर कुछ भी नहीं गिवन है तो हम इंटर स्टेट मान रहे हैं और क्वेश्चन क्लियरली बोल रहा है हमको सीजीएसटी एसजीएसटी है। तो पेज नंबर 13 पे इलस्ट्रेशन नंबर 1। अब गुड्स कितने के परचेज किए, ऑन कैश, तो कैश में परचेज किए 5000 रुपए के। इसके ऊपर 9% का तो सीजीएसटी है, मतलब 450 रुपए का सीजीएसटी है, और 9% का एसजीएसटी है, मतलब 450 रुपए का ही एसजीएसटी है, ठीक है। तो परचेज की normal entry, purchase account debit, purchase बच्चों अपन वही 5000 से बुक करेंगे, लेकिन input CGST 450, input SGST 450 to cash 5900। आई बात समझ में? Purchase account debit, input CGST, input SGST to cash. Next transaction है, ये ट्रांजैक्शन हुआ थर्ड अप्रैल का। अब नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है बच्चों फिफ्थ अप्रैल का। Sold goods for cash 8000 plus CGST SGST at 9%। अब गुड्स मैंने बेचे कैश में कितने पे, 8000 पे। सीजीएसटी 9% है, 8000 का 9% 720, एसजीएसटी भी 9% है मतलब 720। और सेल पे हमेशा ध्यान रखना आउटपुट होता है। तो मैंने गुड्स बेचे ऑन कैश, तो cash account debit to output CGST to output SGST to sales 8000, 720, 720। तो 720 720 जोड़ूंगा तो आएगा मेरा कितना, 720 720 जोड़ोगे तो that is 146, total 1440, तो आ जाएगा 9440। आई बात समझ में? Being goods sold and GST CGST charge. So अगला ट्रांजेक्शन देखो, परचेज गुड्स फ्रॉम करम। अब उधार पे खरीदा तो simple purchase account debit nine ten thousand, input CGST 900, input SGST 900 to Karam, क्योंकि उधार पे खरीदा है तो इंस्टेड ऑफ कैश उसका नाम आ जाएगा।
सोल्ड गुड्स टू परम, अब बेचे गुड्स तो आउटपुट होगा तो Param account debit to sale to output CGST to output SGST. अगला पॉइंट ध्यान से समझना, गुड्स रिटर्न्ड बाय परम। अब सोल्ड गुड्स टू परम की एंट्री देख लेते हैं एक बार, है ना। सोल्ड गुड्स टू परम की एंट्री तो समझ आ गई होगी। अब गुड्स रिटर्न किए परम ने 5000 के, तो ट्वेंटी अप्रैल का ट्रांजेक्शन समझ लो बच्चों। गुड्स रिटर्न किए, गुड्स रिटर्न बाय परम। अब गुड्स रिटर्न बाय परम मतलब वो क्या था अपना, सेल्स रिटर्न था। हमने परम को गुड्स बेचा तो सेल्स और सेल्स रिटर्न है, तो सेल्स रिटर्न टू परम, ध्यान से सुनना मेरी बात, सेल्स रिटर्न टू परम। अब जो आउटपुट CGST सेल्स पे लगा था वो कैंसिल करेंगे, तो एंट्री कैसे करना है, sales return account debit, output cancel कर देंगे, आउटपुट SGST टू परम। 5000 का सेल्स रिटर्न है, 9% ऊपर था तो 450, 450 एंड 5900। सेल्स रिटर्न पे कैंसिल करना है अपने को, ये ध्यान रखना अच्छे से। इसमें कोई डाउट हो तो मेरे को व्हाट्सएप पे कर देना मैसेज, मैं बता दूंगा। Return goods purchase from Karam, अब परचेज रिटर्न है तो Karam account debit to purchase return चलेगा। और अब इनपुट CGST और इनपुट SGST रिवर्स करेंगे, परचेज पे इनपुट लगता है, CGST इनपुट SGST, कितने गुड्स रिटर्न आए तो परचेज रिटर्न हुआ 4000 रुपए का, उस पर वापस 9%, 360, 360 तो आ जाएगा 4720। तो Karam account debit to purchase return to input CGST to input SGST। आई बात समझ में? ये हमने बेसिक बात की इलस्ट्रेशन नंबर 1 की, ठीक है ना। तुम लोग एक बार और ट्राई करना, अच्छे से समझ में आ जाएगा। नाउ अब एक बार मैं आपको अनसॉल्व एक क्वेश्चन करा देता हूं, फिर मैं ट्रेड डिस्काउंट और उसमें कैसे GST के एडजस्टमेंट करने हैं वो मैं अगले वीडियो के अंदर समझाता हूं, ठीक है ना। अब बच्चों ध्यान दो, तो अब बच्चों ध्यान देना क्वेश्चन नंबर 2 पे ऑन पेज नंबर 39 अनसॉल्व क्वेश्चन है, मैं आपको पूरा डिस्कस करके वन बाय वन समझा रहा हूं अच्छे से, ठीक है ना। Journalise the following transaction in the book of Atul Bros Lucknow UP, Lucknow UP का है, ठीक है ना। नीचे नोट गिवन है CGST and SGST is levied at 9% each on intra state, within state and purchase and IGST is levied at 18% outside the state on sale and purchase, ठीक है। जर्नलाइज करना है, started business with cash 30,000, computer 15,000, furniture 20,000, ठीक है। तो अब एंट्री कैसे होगी, देखो कैश से स्टार्ट किया 30,000, कंप्यूटर से स्टार्ट किया 15, furniture 20, to capital 65, cash debit 30, computer debit 15, furniture debit 20 to capital 65,000। आई बात समझ में? Next, paid into bank, bank में जमा कराया तो bank account debit to cash 20,000, bank में जमा कराया, बैंक बैलेंस बढ़ा, बैंक टू कैश 20,000।
अब bought goods from Messrs Mohan Brothers Lucknow on credit. अब तुम एक बात बताओ, लखनऊ का है और लखनऊ से ही लेकर आया तो इस पे सीजीएसटी एसजीएसटी रहेगा। कितने गुड्स लेकर आए? सिक्स थाउजेंड के, सेवन थाउजेंड के, सॉरी, ठीक है ना, सेवन है सिक्स, एक बार चेक कर लेना, सिक्स थाउजेंड है, ठीक है, सॉरी सेवन थाउजेंड है। Bought goods from Messrs Mohan Brothers on Lucknow seven thousand rupees. अब गुड्स खरीदे तो परचेज अकाउंट डेबिट सेवन थाउजेंड, लो यूपी का यूपी में ही खरीदा तो इंटरेस्ट रेट हो गया, तो input CGST input SGST to Mohan Brothers, purchase पे इनपुट लगेगा, इस पर मैंने नाइन नाइन परसेंट निकाल दिया। आई बात समझ में? ऐसे ही फोर्थ अप्रैल का transaction, sold goods to Goyal Brothers Kanpur on credit. तो अब सेल कितनी बुक की बच्चों मैंने छह हजार, इसके ऊपर आउटपुट सीजीएसटी नाइन परसेंट, आउटपुट एसजीएसटी भी नाइन परसेंट, तीनों को ऐड किया आया सेवन जीरो एट जीरो। तो Goyal brother to sale to output CGST to output SGST. फिर Goyal Brothers sorry next bought a computer against cheque. अब कंप्यूटर खरीदा अगेंस्ट चेक तो simple computer account debit to bank. इसमें मैं GST इग्नोर कर दिया, आप चाहो तो GST लगा सकते हो, कुछ गिवन नहीं था इसलिए मैं GST इग्नोर कर दिया उसको, ठीक है ना। नेक्स्ट बोला receive from salesman for goods sold by him eleven eight hundred. अब गुड्स बेचे उसने इलेवन एट हंड्रेड के, फिर से GST का कंडीशन आएगा। अब नेक्स्ट केस देखना, receive from salesman for goods sold by him eleven eight hundred. मैंने सॉल्यूशन कर रखा है, ध्यान से समझना। सेल्समैन ने गुड्स बेचे और हमको अमाउंट रिसीव हुआ इलेवन एट हंड्रेड। अब अगर हमको इलेवन एट हंड्रेड रिसीव हुआ तो बताओ, अगर हमको रिसीव ही इतना हुआ तो ये फिगर तो GST मिलाकर आया होगा, सेल्समैन तो वो GST मिलाकर ही पैसा देगा ना। तो मैं वो गुड्स की वैल्यू नहीं पता क्योंकि गुड्स कितने के वो नहीं पता, मेरे पास टोटल इलेवन एट हंड्रेड आया इंक्लूसिव ऑफ GST। तो मैंने मान लिया मेरे को गुड्स नहीं पता, मैंने मान लिया गुड्स एक्स के। अब अगर एक्स का गुड्स है तो उसके ऊपर GST GST कितना लगा होगा, पॉइंट जीरो नाइन, नौ परसेंट, और SGST वापस कितना लगा होगा, पॉइंट जीरो नाइन एक्स, मतलब टोटल वैल्यू कितना रिसीव हुआ मेरे को one point one eight x. तो मैं ऐसा कह सकता हूं वैल्यू ऑफ गुड्स कितना होगा, this is equal to eleven eight hundred. तो एक्स कितना आ जाएगा, eleven eight hundred divide by one point one eight, मतलब गुड्स कितने का था टेन थाउजेंड। क्यों क्वेश्चन ये बोल रहा है रिसीव फ्रॉम सेल्समैन, तो रिसीव हमको इलेवन एट हंड्रेड हुआ। अब अगर रिसीव इलेवन एट हंड्रेड हुआ तो वो तो GST मिलाकर रिसीव हुआ ना, तो मतलब गुड्स की वैल्यू कितनी थी टेन थाउजेंड। तो पैसा आया eleven eight hundred to sale ten thousand to output CGST to output SGST nine hundred nine hundred. Next point बोल रहा है Goyal Brothers gave a cheque deposited in the bank. अब मैं डायरेक्ट बता रहा हूं तुमको, बैंक में जमा कराया तो bank account debit to Goyal Brothers seven zero eight zero. Paid to Mohan Brothers by cheque sixty seven hundred and discount allowed by him. अब पेमेंट किया तो Mohan Brothers account debit to bank to discount receive. Mohan Brothers account debit seven thousand to bank sixty seven hundred to discount receive three hundred.
Receive an order for goods along with advance of rupee 1000 in cash from Mahesh. अब हमको गुड्स बेचे नहीं, हमको सिर्फ एक ऑर्डर मिला है और एक हजार रुपए एडवांस मिले हैं, किससे? महेश से। तो मेरे को पैसा आया तो मैं सिंपल बैंक अकाउंट डेबिट या cash account debit to advance from Mahesh. अभी सेल बुक नहीं करूंगा क्योंकि अभी सिर्फ ऑर्डर आया है मेरे को। तो advance from Mahesh 1000, bank oblique cash account debit to advance from Mahesh 1000 rupees. Interest receive from bank, तो cash account debit to interest, bank से इंटरेस्ट मिला तो बेटर है बैंक टू इंटरेस्ट कर दो, bank account debit to interest. Bank intimate that cheque of Goyal brother return dishonoured. अब गोयल ब्रदर का चेक डिसऑनर हो गया, तो जब आया था तब बैंक टू गोयल ब्रदर किया था, और अब अगर डिसऑनर हो गया तो गोयल ब्रदर टू बैंक कर दो, तो ब-, Goyal brother to bank. And paid rent of business premises by cheque. अब अगर रेंट पे GST भी होता है तो रेंट अकाउंट डेबिट 600, इनपुट CGST कुछ भी नहीं गिवन है, मैं GST मान लेता हूं, नहीं भी मानोगे तो भी ठीक है। 54 54 टू बैंक 708 का ट्रांजैक्शन हो जाएगा। आया समझ में? तो ये हमने कुछ केस किया, इसमें अगर कोई डाउट हो तो मेरे को बच्चों व्हाट्सअप कर देना, मैं आपको व्हाट्सअप पे सॉल्यूशन भेज दूंगा, ठीक है ना इसका। चलो अब अगर कोई भी डाउट हो तो व्हाट्सअप पे डाल देना, double nine two nine four double one three six one है, उसमें कोई भी डाउट हो तो मेरे को व्हाट्सअप करके भेज देना। अब बाकी ये क्वेश्चन हम लोग अगले वीडियोस के अंदर डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। चलो thank you all of you, best of luck.